सब्सक्राइब का मारे यूट्यूब चैनल एम लखी पांडे में दोस्तों बहुत सारे स्ट्रुएंट का डाउट सारा है कि सर आप हमें बहुत जल्दी जो है बता देजिए कि आगे की प्रोसेस द फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद क्या होने वाले तो हम बहुत जल्दी एक हो सकती है वह सारी चीजों को आपको डिस्क्राइब करेंगे कि आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जुरत नहीं है इस वीडियो में हम बेसिकली मंगलागिरी की जो फिजिकल वेरिफिकेशन निकली थी उसके उपर बात करने वाले हैं मतलब मंगलागिरी के उपर हम डीटे कैसे पहुंच सकते हैं मतलब जो भी हमारा ट्रेवल का टाइम लगेगा वो किस तरीके से हम उसको कवर कर सकते हैं प्लस हम मंगलागिरी के बारे में थोड़ा सा डेटेल वे देखेंगे कि कब यह स्टार्ट वगयरा हुआ था किस तरीके के वहां पर फैसलिटी इस समय अव करते हैं तो इसके बारे में डीटेल में डिस्कस करेंगे तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं कि हम मंगलागिरी कैसे पहुंच सकते हैं अच्छा मैं चीज़ बताना चाहूं कि जैसे हम रिशी केश की वीडियो थी तो उसके अंदर मैंने बता दिया था कि नहीं हाँ ठीक है इसलिए हम कोशिश करते एक ऐसी बताने के लिए आपकी जहां पे सब के लिए इस दियुक्त अब अलग छोटे-छोटे-चोटे से नहीं होते तो इसलिए उसके अदर जैसे मैं जान मुझके बताया नहीं अफोस इसलिए फिर मैंने उसको कमेंट कर दिया कि आप दे हैं जो उसके नियर में एक ही नहीं है दो तीन होते हैं पर हम वह वाले सेंटर को गवर करने की कोशिश करते हैं जहां पर आप लोग सब इसली हर स्टेट का बंदा अगर वीडियो देख रहा है तो अपना इसली उस हिसाफ से प्लैन बना सकते अब मैं किसी एक के लिए बता दू कि दिली से तो जा रही है आप पर गाड़ी फिर जाएगी नहीं फिर वह कहेंगे सर यह तो गाड़ी जानी लिए आपने तो इसलिए हम लेके चलते हैं इसलिए मैं सोचा कि इसके अंदर तो मैं दोनों ही चीज कवर कर दूंगा एक साथ कोई कोई डाउट रहना जाए कि क्या है तो सबसे पहले जैसे हम पहुंचे तो हमारे पास तीन सोर्स हो जाती है बस ट्रेन एंड प्लेन से स्टार्ट करते हैं तो हमारे अराउंड 30-40 मिनिट्स लग जाएंगे इसमें दिखा रहा है आप अराम से इंसमंगलागी पहुंच सकते हैं अगर आप फ्लाइट से आते हैं तो महां से आप फ्लाइट बुक कर सकते हैं अपने हिसाफ से अपने स्टेट से देखें आप जैसे फ्लाइट की बात होगी तो यहां पर आती तो जिसको जो नियर लगता है कर सकता है नियरस्यमन बता रहाएं घ्रयक तो डिस्टेंस बहुत ही बहुत माइनूट डिस्टेंस है वहाँ ठीक है जो आप 30 मिनट्स में 30 से 40 मिनट्स में इसली कवर कर लेंगे इस मंगला गिरी के लिए अब जो आ जाता है जो सबसे ज्यादा इसली और वहां क्या कह सकते हैं तो अगर हम चली से अब इसके अंदर सारी चीज़े कवर करें जो इसली आप वह वीजयवाडा ही रेलवे स्टेशन थीक है वीजयवाडा रेल्वे स्टेशन पर क्या है कि आल्मस्ट 170 ट्रेंस से हर स्टेट से रेगुलर आती है 170 ट्रेंस पर एक से आती है उसके अलाबा एंस उसके जो नियरेस्ट जो हमारा रेल्वे स्टेशन पढ़ जाता है वह थीक है मर यह जो बहुत ज्यादा नियर है को लानू कॉंड़ा जो है वह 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 बहुत पास है तो मतलब यह दस से पंदरा मिनिट में आराम से आप पहुंच जाओगे यहां से ठीक है अब जो में जो हमारा पर जंक्शन आता है वह आता है वीजयवाडा जो और सारे हर अधर स्टेट से ट्रेंज को कनेक्ट करती है मतलब वीजयवाडा आसकते हैं उसक बाju जे सकते हैं टैकसी सकते हैं बस लेके आ जा सकते सब्सक्राइब जो हमारा रेलवे स्टेशन वह विजयवाड़ा जो की पूरी ऑल अवर इंडिया के हार स्टेट से से आप स्टेशन को सब्सक्राइब जो आप जसके बस करना साथ से यह सकते हो को बनान एंड% मंगला गिरी यह तो नियुकर भी आता अपा लुकर बनाल हे आ आता मैंगत कर सकते हैं अगर आपके बस the फैस्सक्राइब पर जाता है और विजयावाड़ा जो है एसली जो है ऑल ओवर इंडिया का बस सकते हैं और कोई दिक्कत निया तो विजयावाड़ा बस इस्टेंड वह जाता है जो आल इंडिया असे सेबल बस स्टेंड है मंगलागिरी के अंदर ठीक है मतलब आंदर प्रदेश के अंदर जो हमारा एक्चुल में जहां पर हमारा मंगलागिरी जो है लाई करता है जहां पर हम जा सकते तो यह 300 जिससे पहुंसकते हैं उसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट हो इस से रिलेटिट की सर और भी कु to hi इसके को मद्फ कर सकता है किसी से भी कई बार इंवर सकते करते हैं चलए चल्द करते हैं किसी से भी बार हो क्यों सिखार। तो ठीक है अगर आपको कोई भी लगता है कि और कोई लगता है कि मीस हो गया ट्रेवल से तो आप में कमेंट करके जरूर बदा सकता है कमें अब हम देख लेते हैं मंगला गिरी पूरा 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 ठीक है और इस पर काम चल रहा है और यह 2014 के राउंड में जो फोर फेज एमस का ही लेफसाइट से दिखाता हूं तो देख सकते हैं यह पर है एमस की वेफसाइट यहां पे आंदर प्रदेश एमस मंगला गिरी के वने बताएगा और देखिए क्या क्या होने वाला है और क्या क्या चल रहा है पूरा मैप प्लै है अकेडमी है मेडिकल कॉलेज है नर्सिंग कॉलेज है लाइबरेरी एडमीन है और यहां से आपका एक चीज और दूर हो जाएगा डिरेक्टर बंगलव यहां पे भी आपको डिपेंड करेगा और एक चीज अकोमडेशन फैसिलिटी अविलेवल है मंगला गिरी के अंदर बस डिपेंड करेगा कि किस चीज पर करेगा कि वहां पे जो हमारे पास जो वार्टर हैं उसके अंदर सेट अवलेवल है की नहीं और अगर नहीं अवलेवल होगा तो आपका जॉइनिग लेटर आएगा उसके उपर आपको लिख के मिल जाएगा पर्टिकुलर्ली कि सर यह हाउस वगयरा रेंट पे मिल जाएंगे कोई दिक्कत नहीं होगी यही रीजन है कि इसको देखते हुए यही सीच को देखते हुए ताकि वहाँ पे बहुत ज्यादा डेवलपमेंट हो सकता है और अच्छे एमस को भी डेवलप किया गया है वहाँ पे क्वालिटी प्रोवाइ यह मैस वगयरा का सिस्टम मिल जाएगा अराम से क्योंकि वहाँ पे मेडिकल कोलेज काफी टार्ट से स्टार्ट से अपको खाने वाने का तो अल्मोस्ट एमस के अंदर ही मिल जाएगा प्लस आप बहार जाए तो बहार भी आपको बहुत इसली जीजे मिल जाएंगी कोई द स्ट्रक्शन कुछ चल रहा और कुछ वर कंप्लीट भी हो चुका है तो सारा का सारा इस तरीके से गाइड किया गया देख सकते हैं किस तरीके से बनाया जाएगा है आप एमस मंगलागरी की साइट पर जाके उनका मैप और हैंडबूक डाउनलोड करके खुद भी देख सकत तो इसलिए बहुत अच्छा इंवार्मेंट आपको हां पर मिलने वाला है अच्छे से जाके आप पर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं जो भी मंगलागरी को जिन्यों सेलेक्ट किया है आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होने वाली है ठीक है उसके अलावा आपको हा परेशन परेशन फेकल्टी का ही एक बहुत अच्छी बढ़े लिकी और बहुत चमजदार फेकल्टी मिलने वाली है ठीक है डेख सकते हैं आप टोटल जो भी है जिस तरीके से भी टोटल बैट्स आई-सी उमें कितने ओपरेशन थेट्रों में सारी चीज़ी यहां पर लिमिटेड है तो इन सब के अंदर काम चल रहा है कॉंट्रेक्ट बेसिस पे पूरे का पूरा और बहुत जल्दी इसको कंप्लीट किया जाएगा बहुत जल्दी तो आपको बिल्कुल तयार रहना है काफी वर्क अंडर कंप्लीट हो चुका है तो सारी चीज़े हैं और सार बहुत जल्दी ही मिल जाएगा क्योंकि अंडर डेवलपिंग चल रहा है तो बिल्कुल आपको कोई दिक्कत अंदर नहीं होने वाली अब हम फटा-फट से देख लेते हैं कि सेलरी पैकेज क्या रहने वाला है इंसमंगला गिरी के अंदर हम पास रिसेंट सेलरी पैकेज का लिए देना रहने वाला है पैसे हम इसको बूरा फटा-फट से डिसकस कर लेते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं बसक्राइशब के अंदर आपको जो रहने वाला है वो रहने वाला है 4044,900 यह लाई करता है आपका जो डि यह रहने वाला है वो रहने वाला है 13931 पर संट के आप से इट विल भी 34 पर संट जब तक आपकी जोइनिंग होती है तो 15,000 हो जाएगा मैं हर वीडियो में कहता हूं और ह्र जो है हमारा यह रहने वाला इसके अंदर से जो डिड़क्शन होने वाली है वह आपका इंकम टेक्स की डिड़क्शन होने वाली है और यहां पर दूसरे टेक्स के बजाए जो हम 60 रूपीज पीम के एर फंड में करते है उसके नाम पर प्रोफेशनल टेक्स करता है तूहंडर रूपीज का इसले लिखा ह जग यह नहीं होता है इस स्मंगलागिरी के अंदर यह 200 पीज का प्रोफेशनल टेक्स कटता है थीक है तो इन सारी चीजों को मिला के जो आपका पैकेज बनता है वह बनता है अगर आप इस इसमें से हो सकता है जाब आपकी ज्वाइनिंग हो तो कुछ हो सकता है डिड़क् तो आपको मिलने वाला है 68 k plus salary package होगा एंस मंगला गिरी के अंदर जो भी जिनकी जो है जिन भी nursing officers की जोईन होने वाली है इसमंगला गिरी के अंदर उनका जो salary package है वो 68885 के राउंड में अप्रॉक्सिमेत इतना लाई करेगा ही करेगा ठीक है इससे उपर ही रहेगा ठीक है यह हमने almost maximum deduction तक ले लिया है तो आपको इतना package तो मिलेगा ही मिलेगा fix है इससे उपर मत अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करतीचेएगा और share करतीचेएगा ठीक है उमीद करता हूं वीडियो informative रही होगी क्योंकि हमने almost सारी चीज़े cover कर लिया कि कैसे हम वहाँ पर पहुंच सकते हैं ठीक है क्या aims mangalagiri का वहाँ पर structure दाने वाला है salary हमने discuss कर लिया है ठीक है accommodation facility discuss कर लिया अगर आभी भी किसी topics related आपको पर doubt है तो आप हमें comment section में comment करके जरूर बता सकते हैं उमीद करता हूं वीडियो informative रही होगी thank you so much और वीडियो को like चीज़ेगा चैनल को subscribe कर दीज़ेगा more informative वीडियो के लिए और आगे के जो भी process होता होंगे उनके हम बहुत जल्दी एक regular वीडियो आपको within two to three days और जैसे ही यह almost physical verification complete होता है सारे हम्स का आपको लिए हम लेके आएंगे thank you